उठाओ ये रुपया और चले जाओ यहाँ से।
अभी अभी स्क्रीन पर जो चेहरा आपने देखा, शायद पहले भी देख चुके होंगे, लेकिन अधिकतर लोगों को ये चेहरा तो पता है, लेकिन इसकी कहानी नहीं मालूम। इसीलिए आज मैं आपके लिए bollywood के जेंटल विलन के नाम से मशहूर actor kn singh की जिंदगी की पूरी कहानी लेकर आया हूं। kn singh यानी कृष्ण निरंजन सिंह का जन्म 1 सितंबर सन 1908 को आज के उत्तराखंड यानी तब के यूनाइटेड प्रोविंस के खूबसूरत शहर देहरादून में हुआ था। उनके पिता चंडी प्रसाद सिंह एक मशहूर क्रिमिनल लॉयर थे, यानी कानूनी दांव-पेचों के जरिए बड़े-बड़े गुनहगारों को सजा से बचाते थे। उनका सपना था कि केएन भी उन्हीं की तरह एक मशहूर क्रिमिनल लॉयर बने। उनका सपना पूरा करने के लिए ही केएन ने कानून की पढ़ाई करनी शुरू कर दी। एक दिन केएन अपने पिता से मिलने के लिए अदालत पहुंचे तो उन्होंने अपनी आंखों से देखा कि किस तरह उनके पिता ने सच को झूठ और झूठ को सच बनाकर एक साफ-साफ गुनहगार को पाक साफ बना दिया और एक बेदाग निर्दोष को दोषी बना दिया। ये सब असलियत में देखने के बाद केएन का मन खट्टा हो गया। वकालत के इस पेशे से उन्हें नफरत सी हो गई। उन्होंने तत्काल लॉ की पढ़ाई छोड़ दी। ये फैसला उनके पिता को पसंद नहीं आया और उन्होंने केएन को घर से निकाल दिया। सड़क पर बैठे-बैठे केएन ने सोचा कि अब तो इस दुनिया में उनका कोई है नहीं, वो अकेले ही हैं, तो क्यों ना फौज में भर्ती हो जाएं, फिर चाहे जिए या मरे किसी को फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन उनकी कदकाठी एक फौजी के लायक नहीं थी, इसलिए वो फौज में शामिल नहीं हो पाए। अपने कॉलेज के दिनों में केएन कमाल के जेवलिन थ्रो प्लेयर थे। उन्होंने अपने इस टैलेंट का इस्तेमाल किया और एक कॉलेज में ही जेवलिन थ्रो टीचर बन गए। kn singh बहुत अच्छा जेवलिन थ्रो खेलते हैं, इस नाते वो इतना मशहूर हो गए, इतना मशहूर हो गए कि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक साल 1936 में जो बर्लिन ओलंपिक्स हुए उसमें इंडिया की तरफ से एक जेवलिन थ्रो प्लेयर के तौर पर kn singh को भी चुना गया। केएन बर्लिन जाने के लिए बहुत उत्साहित थे, लेकिन तब तक उनके पास एक खत आया, उनके पिताजी का था। खत में उन्होंने केएन से अपने पिछले बर्ताव के लिए माफ़ी मांगी थी और ये गुजारिश भी की थी कि केएन की बहन जो कलकत्ता में रहती हैं बहुत बीमार हैं, खुद वो बूढ़े और अशक्त हैं, हो सके तो केएन कलकत्ता जाकर अपनी बहन की देखभाल करें।
बर्लिन और बहन दोनों में से केएन ने बहन को चुना और कलकत्ता चली गई। कलकत्ता में अपनी बहन की देखभाल करने के दौरान उन्होंने फैसला किया कि अब वो यहीं पर कोई काम धंधा करेंगे और घर चलाने में अपनी बहन की मदद करेंगे। कलकत्ता की सड़कों पर काम की तलाश में घूमने के दौरान ही उनकी मुलाकात हुई मशहूर एक्टर पृथ्वीराज कपूर से। पृथ्वीराज कपूर ने उनकी मुलाकात करवाई hindi cinema के मशहूर डायरेक्टर देवकी बोस से। देवकी बोस को अपने लिए एक असिस्टेंट चाहिए था और kn singh को अपने लिए कोई भी काम चाहिए था, तो वो देवकी बोस के असिस्टेंट बन गए। फिल्म मेकिंग के माहौल में रहते रहते धीरे धीरे उनको भी एक्टिंग में दिलचस्पी होने लगी। इसीलिए जब एक दिन एक एक्टर की अनुपस्थिति में देवकी बोस ने वो रोल उन्हें ऑफर किया तो kn singh ने ना नहीं कहा। kn singh ने कभी एक्टिंग नहीं सीखी थी, ना उन्होंने कभी एक्टिंग की थी, मगर उस रोल को उन्होंने इतने बेहतरीन तरीके से निभाया कि देवकी बोस हैरत में पड़ गए। उन्होंने kn singh की मुलाकात करवाई मशहूर bollywood डायरेक्टर ए आर करदार से। ए आर करदार जो उन दिनों अपनी फिल्म बागबान के लिए एक नए विलेन की तलाश कर रहे थे, मगर उन्हें kn singh का ऑडिशन पसंद नहीं आया, लेकिन उनकी पत्नी को बहुत पसंद आया। अब ए आर करदार चाहते थे कि विलेन के तौर पर kn singh को ना चुना जाए और उनकी पत्नी चाहती थी कि विलेन के तौर पर kn singh को ही चुना जाए। आखिर में उनकी पत्नी की बात मानी गई, kn singh को चुना गया, लेकिन ए आर करदार इस फैसले से इतना असहमत थे कि जब kn singh के शॉट की शूटिंग होती तब वो स्टूडियो में रहते ही नहीं थे। साल उन्नीस सौ उनतालीस में बागबान रिलीज हुई और सुपर हिट हो गई। इसमें सबसे ज़्यादा लोगों ने kn singh के काम को पसंद किया। तब ए आर करदार को मालूम हुआ कि वो कितना गलत थे। इसके बाद तो kn singh को और भी बहुत सी फिल्मों के ऑफर्स मिलने लगे। अब तक kn singh ने भी फैसला कर लिया था कि अब उन्हें ज़िंदगी में अभिनेता ही बनना है, फिल्मों में काम ही करना है। इसके बाद तो kn singh का लंबा चलने वाला फिल्मी सफ़र शुरू हुआ। 40 के दशक में बतौर विलन kn singh ने द्रौपदी, ज्वार भाटा, हुमायूं, पारस, परवाना, महारथी कर्ण, जंजीर, पृथ्वी वल्लभ और बरसात जैसी फिल्मों में काम किया। उसके बाद 50 के दशक में kn singh ने आवारा, सनम, हलचल, जाल, बाज, बाजी, शिकस्त, हाउस नंबर 44, मिलाप, शहनशाह, फंटूश और C.I.D जैसी फिल्मों में काम किया।
साठ के दशक में सिनेमा रंगीन हो गया, लेकिन kn singh का रंग अब भी चमक रहा था। साठ के दशक में kn singh ने सिंगापुर, मंजिल, महफिलों के ख्वाब, सूरज और सीरत, शिकारी, बरसात की रात, ओपेरा हाउस, वो कौन थी, मेरा साया, मेरे हुजूर, रात और दिन और एन इवनिंग इन पेरिस जैसी कई फिल्मों में काम किया। जैसा कि मैंने पहले ही बताया, kn singh ने कभी भी एक्टिंग की प्रोफेशनल ट्रेनिंग नहीं ली, लेकिन अपने किरदारों की तैयारी के लिए वो इतना पैशनेट थे कि एक बार एक फिल्म में उन्हें एक तांगे वाले का किरदार निभाना था, तो देश में जहाँ-जहाँ तांगे वाले रहते थे वहाँ जाकर उन्होंने उन तांगे वालों के साथ महीने बिताए ताकि उनकी जीवन शैली, रहन-सहन और बोलचाल को समझ सकें। kn singh उस ज़माने के एक पारंपरिक bollywood विलेन, जो एक अनपढ़, गंदे संदे कपड़े पहना हुआ, आंखों को लाल लाल कर गुस्से में चीखता चिल्लाता गाली देता हुआ बात करता था, इससे बिल्कुल अलग हटकर थे। वो पढ़े लिखे सूट बूट पहनते थे, हाथों में पाइप या सिगरेट होती थी, करीने से बाल सजे होते थे, होठों पर मुस्कान होती थी, धीमे और विनम्रता से बातें करते थे, अपने गले की खखार <clears throat> से दहशत पैदा कर देते थे। इसके अलावा kn singh सबसे ज़्यादा मशहूर थे अपनी आंखों से खलनायकी जाहिर करने में। kn singh की खास आंखों वाली खलनायकी आज तक बहुत मशहूर है। एक खलनायक के तौर पर kn singh इतना मशहूर हो गए थे, इतना मशहूर हो गए थे कि लोग उन्हें असल ज़िंदगी में भी एक बेहद बुरा इंसान समझने लगे थे। अपने एक इंटरव्यू में kn singh एक वाकया बताते हैं। एक बार उनके एक दोस्त ने उन्हें एक एनवेलप दिया और कहा कि इसे वो फला घर में पहुंचा दे। शूटिंग से लौटते वक्त वो घर रास्ते में ही पड़ता था, तो केएन दरवाजे पर पहुंचे और डोर बेल बजाई। एक औरत ने दरवाज़ा खोला और केएन को देखते ही डर के मारे चीखती हुई भागी। मज़े की बात तो ये कि उसका ये रिएक्शन देख केएन भी डर के मारे वहां से भाग गए। चूंकि बायोलॉजिकली kn singh की कभी कोई औलाद नहीं हो सकती थी, इसलिए अपनी पत्नी के साथ मिलकर उन्होंने अपने एक दूर के भाई के बेटे पुष्कर को गोद ले लिया। बाद में उन्होंने एक बेटी को भी गोद लिया। वैसे bollywood में kn singh के नाम एक बहुत मशहूर कंट्रोवर्सी भी है जो kn singh को बिल्कुल पसंद नहीं है। दरअसल कहा जाता है कि एक्ट्रेस परवीन पॉल के साथ kn singh का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था।
इन दोनों के नाजायज़ ताल्लुकात भी थे, जिसका नतीजा ये हुआ कि इन दोनों का एक बेटा हो गया, जिसका नाम है विभूषण पॉल सिंह। ना परवीन पॉल को कभी kn singh ने अपनी पत्नी का दर्जा दिया, ना विभूषण पॉल सिंह को अपने बेटे का। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आज विभूषण पॉल सिंह अमेरिका में एक ट्रक ड्राइवर हैं। सत्तर के दशक में भी kn singh फिल्मों में अनवरत काम करते रहे। उन्होंने सुहाना सफ़र, दुश्मन, कीमत, एहसास, पगला कहीं का, हाथी मेरे साथी, हिम्मत, मेरे जीवन साथी, देश प्रेमी, काला सोना और मजबूर जैसी कई फिल्मों में काम किया। अस्सी के दशक में भी वो कालिया, तबादला और दिलकश जैसी कई फिल्मों में काम कर रहे थे। लेकिन साल उन्नीस सौ पिचासी में उनकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ी दुर्घटना घट गई, जिसके बाद उनका बुरा वक्त शुरू हो गया। दरअसल कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हुआ ये कि उनकी एक आंख में मोतियाबिंद हो गया। उन्हें अपना ऑपरेशन करवाना था। उनके एक दोस्त थे जिनका बेटा आई सर्जन था। उसने kn singh से कहा कि ये ऑपरेशन तो बहुत आसान है, वो चुटकियों में कर देगा। kn singh को लगा अच्छी बात है, परिचित डॉक्टर ऑपरेशन कर दे। लेकिन ऑपरेशन के दौरान न जाने उसने ऐसी क्या गलती कर दी कि मोतियाबिंद दूर होने की बजाय kn singh की आंख में एक घाव हो गया और उनकी आंख ही फूट गई। आंख फूट ही गई। kn singh अचानक काने हो गए। ये बहुत बड़ी गलती थी, लेकिन फिर भी kn singh ने बहुत बड़ा दिल दिखाते हुए इस गलती को माफ कर दिया। कुछ महीनों बाद उनकी दूसरी आंख में भी मोतियाबिंद होने लगा। अब ये सिचुएशन बहुत डिफिकल्ट हो गई, क्योंकि अब एक आंख के ऑपरेशन के बाद जब वो आंख बंद रहेगी तो दूसरी आंख से तो दिखाई नहीं देगा, तो उन्हें होल टोटली कुछ नहीं दिखेगा। लेकिन ऑपरेशन तो करवाना ज़रूरी था। इसी दौरान उनके उस दोस्त के उसी डॉक्टर बेटे ने केएन से कहा कि वो एक बार फिर से उससे ऑपरेशन करवाएं, क्योंकि वो सारी सिचुएशन को समझता है और वैसे भी ये ऑपरेशन वो अपना प्रायश्चित समझ के करना चाहता है। सबको उम्मीद थी कि केएन पक्का मना करेंगे। उनका परिवार भी नहीं चाहता था कि वो केएन का ऑपरेशन करे, लेकिन केएन राजी हो गए। उन्होंने उस पर भरोसा कर लिया और कई लोग यही केएन की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी मानते हैं, क्योंकि एक बार फिर से ऑपरेशन के दौरान उसने न जाने क्या गलती कर दी कि उनकी उस आंख में भी मोतियाबिंद दूर होने की बजाय एक घाव हो गया और वो आंख भी फूट गई। उस डॉक्टर ने उनकी दोनों आंखें फोड़ दी।
ये इतना बड़ा मसला था कि उस पर मुकदमा कर उसे जेल भेजा जा सकता था, लेकिन kn singh ने एक बार फिर से बड़प्पन दिखाते हुए उसे माफ़ कर दिया और इस अंधेपन को अपनी ज़िंदगी का मुकद्दर मान लिया। हालांकि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि kn singh की दोनों आंखों में किसी तरह की कोई बीमारी हो गई थी, जिसके कारण उनकी दोनों आंखों की रोशनी चली गई और इस वजह से वो अंधे हो गए। बहरहाल, जिनका अंदाज उनकी खास पहचान थी, पूरी दुनिया जिनकी तारीफ करती थी, वो आंखें अब उनके पास रह ही नहीं गई थी। इस बुरे दौर में bollywood ने भी उनका साथ छोड़ दिया और साल 1986 में रिलीज़ होने वाली फिल्म वो kn singh की आखिरी फिल्म बन गई। इसके बाद अपनी ज़िंदगी के तकरीबन 14-15 साल kn singh ने आंखों पर चश्मा चढ़ाकर अंधे होकर ही बिताए। इतने सालों में bollywood ने तो उनकी ऐसी सुध भुला दी थी जिसका kn singh को काफ़ी दुख होता था। ज़िंदगी के आखिरी 4-5 सालों में उनकी बेटी ने उनका बहुत ख्याल रखा। 31 जनवरी साल 2000 की दोपहर kn singh कमरे में सो रहे थे। उनकी बेटी किसी काम से बाहर गई हुई थी। अचानक kn singh के सीने में बहुत जोर का दर्द उठा। वो चीखे, मगर कमरा बाहर से बंद था, तो उनकी चीख किसी को सुनाई ही नहीं पड़ी। जब उनकी बेटी घर वापस आई तब तक kn singh इस दुनिया से हमेशा के लिए जा चुके थे। वीडियो का खात्मा होते होते kn singh के बारे में एक और दिलचस्प तथ्य आपको बताता हूँ। वो ये कि कहते हैं कि bollywood के मशहूर विलेन अजीत आधा हॉलीवुड स्टार क्लार्क गेबल और आधा kn singh से इंस्पायर्ड थे। उनके लुक्स क्लार्क गेबल से इंस्पायर्ड थे और उनकी पूरी पर्सनैलिटी kn singh से। वैसे अजीत की ज़िंदगी की पूरी कहानी भी मैंने आपको केवल एक ही वीडियो में बताई है। अगर आपने अब तक नहीं जानी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप जान सकते हैं।